नमस्कार साथियों, न्यूज क्लिक के डेली राउंडअप में हम आपका स्वागत करते हैं। तो सबसे पहले आज की प्रमुख खबरें। बीते 24 घंटों में कोरोना के 10,667 नए मामले और 380 मरीजों की मौत। मोदी सरकार की नीतियों के खिलाफ आज देशव्यापी विरोध दिवस। भारत-चीन सीमा तनाव, हिंसक झड़प में भारत के तीन और चीन के भी तीन सैनिक मारे गए। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं कोरोना के अपडेट से। देश में लगातार पांचवें दिन भी कोरोना के 10,000 से अधिक मामले दर्ज हुए। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटों में कोरोना के 10,667 नए मामले दर्ज किए गए हैं और 380 मरीजों की मौत हो चुकी है और 10,215 मरीजों को ठीक किया जा चुका है। देश भर में कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों की कुल संख्या अब तीन लाख तैंतालीस हजार इक्यानवे हो गई है, जिसमें से बावन दशमलव चार सात फीसदी यानी एक लाख अस्सी हजार तेरह मरीजों को ठीक किया जा चुका है। कोरोना संक्रमण की वजह से अब तक कुल 9,900 मरीजों की मौत हो चुकी है। देश में कुल सक्रिय मामलों की संख्या यानी जो अभी भी कोरोना का इलाज करवा रहे हैं किसी न किसी स्तर पर, बढ़कर एक लाख तिरपन हजार एक सौ अठहत्तर हो गई है। इंडियन मेडिकल काउंसिल रिसर्च द्वारा आज सुबह 9 बजे जारी आंकड़ों के मुताबिक अभी तक कुल उनसठ लाख इक्कीस हजार उनहत्तर सैंपल की जांच की गई है, जिनमें से एक लाख चौवन हजार नौ सौ पैंतीस सैंपल की जांच बीते 24 घंटे में हुई है। तो अब चलते हैं दूसरी खबर पर, सबसे बड़ी खबर पर। याद है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना का ऐलान नरेंद्र मोदी सरकार ने लॉकडाउन की तकलीफों से जूझते लोगों को बचाने के लिए बड़े ही भव्य अंदाज में किया था। यह एक बढ़िया कदम था, लेकिन लॉकडाउन से पहले भी लागू किया जा सकता था। अब इस योजना से जुड़े वेब पोर्टल पर उपलब्ध नवीनतम आंकड़ों से पता चलता है कि सरकार अपनी इस खास ड्यूटी को पूरा करने में पूरी तरह से नाकामयाब रही है। इस योजना के तहत लोगों में मुफ्त में अनाज बांटने के लिए कुल 12.1 मिलियन टन खाद्यान्न का आवंटन किया गया था, लेकिन इस अनाज का पूरी तरह से जरूरतमंदों के बीच बंटवारा नहीं हो पाया है। अभी तक के डाटा के मुताबिक तकरीबन 9.3 मिलियन टन अनाज को भारतीय खाद्य निगम के परिसर से बांटने के लिए उठाया गया है और इसका भी केवल 7.5 मिलियन टन ही भूखे लोगों तक पहुंच पाया है, यानी कि एक बहुत बड़ा हिस्सा भूखे लोगों तक नहीं पहुंचा। लॉकडाउन की घोषणा को करीब ढाई महीने बीत चुके हैं।
गरीबों की देखभाल और अपनी कुशलता का बखान करने वाली सरकार ने सिर्फ इतना ही किया है कि अनाज के कुछ दानों को कुछ परिवारों तक ही पहुंचा पाई है। गोदामों में कुल 4.7 मिलियन टन अनाज को गोदामों में ही सड़ने के लिए छोड़ दिया गया है और जनता में केवल बासठ प्रतिशत अनाज का ही वितरण किया गया है। यह तब है जब हजारों लाखों लोग भूखमरी के कगार पर हैं, बेरोजगार हैं और काफी कम भोजन पर गुजारा कर रहे हैं। लॉकडाउन की वजह से पूरा देश बंद कर दिया गया था। सभी जानकारों का कहना था कि लॉकडाउन करने का सिर्फ एक ही मतलब है कि कोरोना से लड़ने के लिए थोड़ा समय मिल जाए और सरकार इस दौरान स्वास्थ्य से जुड़ी सुविधाओं, बुनियादी स्वास्थ्य सेवाओं को मजबूत कर ले। लेकिन इस फ्रंट पर भी सरकार कुछ नहीं कर पाई। अब बेड और हॉस्पिटलों की कमी की वजह से मौतों की खबरें हर जगह से आ रही हैं और सरकार पूरी तरह से चुप है। CMIE के डेटा के मुताबिक इस दौरान तकरीबन 12 करोड़ लोगों को अपने रोजगार से हाथ गंवाना पड़ा है। इन सारी खामियों पर कोई भी खुल करके सरकार पर हमला नहीं कर रहा है, न ही उससे सवाल पूछ रहा है, न ही विरोध जता रहा है। देश में एकमात्र वामपंथी ताकतें ही हैं जो इन विनाशकारी नीतियों का लगातार एकजुट होकर विरोध कर रही हैं। 16 जून को भारत की कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी के आह्वान पर एक देशव्यापी विरोध दिवस मनाया जा रहा है। इसमें मांग की गई है कि प्रत्येक व्यक्ति को हर महीने कम से कम 10 किलोग्राम अनाज अगले 6 महीने तक मुफ्त में दिया जाए। वाम दलों ने एक अन्य प्रमुख मांग भी उठाई है कि देश के उन सभी परिवारों को जो आयकर का भुगतान नहीं करते हैं, यानी कि जिनकी आय बहुत निम्न है, उन्हें हर महीने पचहत्तर सौ रुपए दिया जाए। मौजूदा समय में मोदी सरकार ने प्रत्येक जनधन खाता धारक को महज पाँच सौ रुपए की शर्मनाक राशि प्रदान करने की घोषणा की थी। इन जनधन खातों में से लगभग उनतालीस करोड़ खातों में से तकरीबन 20% खाते खामियों से भरे हैं, यानी आप ये समझ सकते हैं कि जनधन खाते में कितना पैसा पहुंचा होगा। अब बात करते हैं भारत चीन सीमा विवाद पर हुए हिंसक झड़प की। बीते 41 दिनों से भारत-चीन सीमा पर तनाव का बयार चल रहा है, यानी कि हवा बह रही है। पैंगोंग झील, गलवान नदी के पास कई दिनों से दोनों देशों के सैनिक आमने-सामने इकट्ठा हैं। सीमा विवाद सुलझाने के लिए कई दौर की वार्ताएं हो चुकी हैं, लेकिन स्थिति गंभीर हो चुकी है। खबरों के मुताबिक गलवान इलाके में 15 जून की रात में हिंसक झड़पें हुईं। इसमें भारत के एक कर्नल और दो जवान शहीद होने की खबर आ रही है।
रणनीतिक मामलों के जानकार अजय शुक्ला का कहना है कि साल 1975 के बाद भारत-चीन बॉर्डर पर ऐसे हालात बने हैं। खबर यह भी है कि कोई गोली नहीं चली है, सैनिकों के बीच पथराव हुआ, डंडों से एक दूसरे पर हमला किया गया। भारतीय जवानों की जवाबी कार्रवाई में चीन की तरफ से भी तीन सैनिक मारे गए हैं। आर्मी की तरफ से जारी बयान में कहा गया कि कल यानी सोमवार यानी 15 जून की रात को Galwan Valley में डी एस्केलेशन प्रोसेस चल रही थी, लेकिन तभी हिंसा हो गई। यानी कि सैनिकों को पीछे करने की प्रक्रिया चल रही थी और उसी समय हिंसा हुई। हमारे एक अफसर और दो जवान शहीद हो गए। अभी दोनों देशों की सेनाओं के सीनियर ऑफिसर तनाव कम करने के लिए हर मौके पर हर तरह से मीटिंग कर रहे हैं। ग्राउंड रिपोर्ट में वरिष्ठ पत्रकार Bhasha Singh ने उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के खलीलाबाद थाने के अंतर्गत बरौली गांव में दो दलित और एक ओबीसी यानी कि अन्य पिछड़ा वर्ग के नौजवान की हुई बर्बर पिटाई, जातिगत उत्पीड़न की जमीनी पड़ताल की। प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की नाक के नीचे हुए इस बर्बर कांड में पीड़ितों को ही जेल डालने और दोषियों की सरपरस्ती पर सवाल उठाया। इस मुद्दे को उठाने वाले भीम आर्मी के कार्यकर्ताओं और परिजन के पीड़ित और पीड़ित परिजनों से बात की। सुनिए इस बातचीत का हिस्सा।
न्यूज़ क्लिक की तरफ से हम इस समय पहुंचे हैं बरौली, खलीलाबाद, लखनऊ पीजीआई के बिल्कुल पास सटा हुआ यह गांव है। यहाँ पर तीन नौजवानों को सरेआम सबके सामने जलील किया गया, उनके बाल काटे गए, चौराहा बनाया गया, जूतों की माला पहनाई गई, मुंह पे कालिक पोती गई। उत्तर प्रदेश पुलिस ने भी इस मामले का संज्ञान लिया और उनकी तरफ से जो जारी बयान है उसके हिसाब से भी इन तीनों के ऊपर जिस तरह की बर्बर पिटाई हुई, इनके आ, सर मुड़ाया गया, हिंसा हुई, उस पर S C S T prevention atrocities act लगता है। पुलिस के हिसाब से भी ये तीनों गिरफ्तार हैं, बाकी लोगों की गिरफ्तारियां हुई हैं और सारा मामला चोरी का बताया जाता है। यहाँ पर हम जाकर बात करेंगे उन लोगों से जो उनके परिवार वाले हैं, हम बात कर रहे हैं उन लोगों से जो उनको बचाने के लिए आए, लीगल प्रोसेस करने के लिए आए, भीम आर्मी के लोगों से हम बात करने जा रहे हैं।
कमरे में बुला के ले गए, पहले दिलीप को ले गए, फिर हंसराज को ले गए, फिर राकेश को ले गए, वहीं पाँच घंटे बंद करके मारा, फिर जूतों का हार पहनाया गया, सर चौराहे बनाया गया, कालिक पोती गई मुँह में, फिर गांव में उधर उधर घुमा के तब हम लोगों को ये सब हो गया, तब वीडियो देखे, तब हम लोग पुलिस को सूचना दी।
ऐसा गांव में पहले नहीं हुआ है। जात के नाम पे जो है ब्राह्मण लोग हमेशा जो है कहते थे ये चमरवा है साला कैसे बढ़ गया और ये कैसे मतलब ये सब हमारे नीचे रहेंगे। मतलब वो लोग जो है बहुत चिढ़ते हैं हम लोगों से।
आप क्या काम करते हैं?
जी हम तो मजदूरी काम करते हैं।
ये बेटा किसी के साथ बोरिंग करने चला जाता था, किसी के साथ शटरिंग बांधने चला जाता था, किसी के साथ मजदूरी करने चला जाता था। यही व्यवसाय है और कोई कुछ काम नहीं, बेरोजगार समझिए। यही है, नीची कास्ट को मर जाना ही उचित समझते हैं और कुछ नहीं। कहीं भी अब किसी के सामने सर उठाने की तो ज़रूरत नहीं है। कोई भी कहेगा तुम्हारा लड़का तो जूतों का हार पहन आके घुमा दिया गया।
आपने देखा?
तब नहीं देखा, जब बन गए रहे तब रोड पे लाए तब देखा।
अच्छा, रोड पे लाए तब आपने देखा?
हाँ।
तो क्या हालत थी तीनों की?
तीनों की हालत जो रहा सो रहबे करे, बेचारे उठ नहीं पावत ही रहे कि उठ पावे। अत्ता कहा कि उनका मारी नहीं, पाँच पाँच घंटा छः छः घंटा अंदर बंद रखी नहीं। हम तो सब्जी बेची था, ठेला लगा तो वो अनेक।
कितने बजे आपने देखा उनको बाहर? कितने बजे लाए?
हम बजे देखे हुए लगभग ग्यारह बजे।
ग्यारह बजे देखा आपने?
हम्म, कोई गाली गलौज नहीं हुआ।
अच्छा, तो कहाँ कौन पकड़ के घुमा रहा था उनको?
उनको पंडिताइन ना है, पंडिताइन के लड़का रहे जो पंडिताइन के।
तीन लोगों को खाली दो ही लोग कर रहे थे?
तीन लोग का पहना नहीं।
तीन लोगों का। कितने लोग थे जो उनको घुमा रहे थे?
अब घुमावे गए तो हुआ महफिल रहे बहन जी, अब ये तो हम पहचाने नहीं को है को ना है। अब उनके घर वाले रहे, अगल बगल वाले बहुत ही जने रहे, काफ़ी लोग रहे।
अच्छा, काफी लोग रहे होंगे।
अब उमा हम कहीं का पहचानी, कहीं का कहा समझी। मेला लगा रहे बहुत ज़्यादा कि अब कोरोना मैंने तो कोई आस पास नहीं आवा, तो हुआ तो इतना मेला लगा रहा यहाँ से वहाँ तक का इतना मेला लगा रहा है।
बहुत ज्यादा था? कोई उन बच्चों को बचाने नहीं आया?
कोई नहीं बचाने आया। कौन बचाए? जो कोई बचाए उससे भिड़ जाती है, अभी नहीं बोलेगी तो कल लड़ाई करेगी, कल मारपीट करेगी। हमारे साथ ऐसे ही तो करते चली आ रही है।
आप
रवैया सही नहीं है।
ये वाला जो घटना हुई तो आप कब पहुंचे वहां पर?
हम पहुँचे नौ साढ़े नौ बजे।
उनके घर के पास?
हाँ।
क्या देखा आपने?
हमने देखा कि नित्य नितिन दीक्षित, शिवम दीक्षित जितने लड़के थे विजय लक्ष्मी के, वो उनके बाल बना रहे थे, कोई काली खेप रहा था वो। वो विजय लक्ष्मी कहने पे ही काम कर रहे थे वो।
वहां पर?
हाँ।
और बाकी तो आप वीडियो में देख ही लीजिए, ना हो तो हम दिखा दें वीडियो।
नहीं, वीडियो है हमारे पास, वीडियो देखने के बाद ही हम आए यहाँ पर।
नहीं, बाकी तो वीडियो हम हमारे पास सबके पास पहुंच गई है।
हाँ, अच्छा, ये बताइए कि जो अब सबने वीडियो देखा तो सबके दिमाग में क्या आ रहा है?
आ क्या रहा है कि बस वही मुकदमा लिखे जेल जाओ, क्या होगा।
उन लोगों ने ये किया है कि वो हैं पंडित, तो वो सोच रहे हैं कि इनके साथ हम ऐसा करें हमसे डर जाएं और हमारे जो है कि पोस्ट बढ़ जाए, इसलिए उस और यहाँ की रहने वाली मैका यहाँ का है और ससुराल नटकुर की रहने वाली है, ससुराल इसकी नटकुर के।
हम्म। लेकिन इससे पहले भी दबाती रही है वो।
सबको दबाती क्या, जो कर्जा लेते हैं उनको दबाती है और जो कर्जा नहीं लेते उसको हम लोग को नहीं दबा पाती है। हम लोग जो बात कोई करती है तो हम लोग भिड़ते हैं, इसलिए उसके जलन रहती है। और जो कर्जा ले हैं वो डरती हैं। हमने तो कभी कर्जा लिया नहीं।
है?
जी, नन्हे दीक्षित गिरफ्तार हुए हैं और दूसरे हैं उनका बड़ा बेटा शुभम दीक्षित। बा, जी, बाकी सब उनके घर के लोग फरार हैं इस समय।
अच्छा, फरार हैं।
जी,
और लोग बता रहे हैं कि जो लोग गिरफ्तार हुए वो भी छूट गए।
ऐसी कोई अभी पक्का नहीं है, जहाँ तक जेल भेजे जा चुके हैं दो लोग। बाकी सीओ जी से मेरी बात हुई थी, जो यहाँ क्या सीओ लगता है सर्कल ऑफिसर, तो वहाँ भी बात हुई करी थी, हमारी टीम लगी हुई है।
अच्छा, इसमें क्या S C S T atrocity case नहीं लगा है क्या?
जी, लगा है, लेकिन केस को कमज़ोर किया जा चुका है पहले से ही। जैसे उनको, उन जो लड़के हैं उनको ऊपर चोरी का केस जो लगाया गया है वो पूरी तरह से फॉल्स एंड फेब्रिकेटेड लगता है देखने में, क्योंकि जिस हिसाब से बता रहे हैं गांव वाले, बता रहे हैं कि घर से ले गए, और अगर घर से ले गए तो उनके घर पे सामान अगर चोरी किया होता तो उनके घर से वो सामान मिलता, लेकिन वो सामान उन्होंने उन, उनके घर ही से उन, उनको मारा भी और वहीं से उनको सामान भी दे दिया गया, पुलिस को बरामदगी भी दे दी गई सामान की। तो ये तो एक तरीके से केस को कमज़ोर किया जा रहा है कि जो, जो जिनके, जिन्होंने ये किया है दबंग लोगों ने, उनके, उनको ईज़िली जमानत मिल जाए।
लेकिन जो एस सी एट्रॉसिटी एक्ट है उसके तहत तो तुरंत गिरफ्तारी और इन लोगों को भी मुआवजा मिलना ज़रूरी है।
जी। जी,
अभी तक कुछ ऐसा प्रोसेस नहीं स्टार्ट।
ऐसा कुछ प्रोसेस स्टार्ट नहीं हुआ अभी तक।
इंसिडेंट कब का है ये?
ये चार तारीख का है, चार जून।
चार जून, चार जून का
जी, और उसमें पहले दिन जो थे हंसा के पिताजी गए थे, उसमें बिना एक्यूज के नाम लिखे अज्ञात में एफ आई आर कर दी गई थी। उसके बाद फिर जब हम लोग गए हैं तो उसके बाद फिर वो नेम्ड एफ आई आर हुई जो उनके परिवार हैं दबंगों के पूरा।
उनके खिलाफ है एफआईआर।
जी।
भीम आर्मी के लोग यहाँ पर पहुँचे हैं, चार तारीख को ही पहुँचे हैं, शाम को एक बंदा पहुँचा है, लेकिन लोगों से बात ना हो पाई है उस समय। अगले दिन पाँच तारीख को जो है मेरे कुछ बंदे आए, वकील साहब आए और जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं वो लिए गए इनसे, जो कि एफआईआर हुई थी, जिन लोगों ने किया था उनके खिलाफ एफआईआर भी बाद में हुई, तो वो बेनामी एफआईआर हुई है, मतलब उसमें नाम किसी का नहीं डाला गया, अज्ञात डाल दिया गया था। क्योंकि जब वीडियो दिख रहा है, वीडियो में लोग दिख रहे हैं, काम करने वाले लोग दिख रहे हैं जो जूते की माला पहना रहे, फिर भी जो पुलिस का रवैया ये था कि अज्ञात में उनकी एफआईआर करी गई। फिर हमारे कुछ वकीलों के दबाव की वजह से फिर उनके खिलाफ जो नामजद एफआईआर हुई और होते होते प्रोसेस यहाँ तक कि आया है कि अभी तक के सिर्फ दो लोग की गिरफ्तारी हुई है, बाकी चार लोग अभी भी बाहर हैं।
और जब हम वहाँ पर जाते हैं पुलिस के पास में कि आप दूसरों को गिरफ़्तार क्यों नहीं कर रहे हैं, तो उनका कहना ये है कि अभी जांच चल रही है। न जाने किस चीज़ की जांच चल रही है, जबकि वीडियो में साफ तौर पर उनके चेहरे भी हैं, आवाज़ें हैं, और वो शख्स जितनों जितने लोगों के खिलाफ एफआईआर हुई है, सारे लोग के चेहरे।
इन लोगों को क्यों गिरफ्तार कराया गया? जिन लोगों को मारा उन्हीं की गिरफ्तारी सबसे पहले क्यों हुई?
नहीं, उन लोगों को गिरफ़्तार असल में ये उन्होंने का कहना ये था जिन्होंने मारा था कि पंखा की चोरी हुई है, तो पंखे, हाँ, गिरफ्तार गिरफ्तार करके डाला है, जो कि जहाँ के लोगों से पता चला कि सरासर गलत है वो।
ये तो पुलिस ने पंखे चोरी में इनको गिरफ्तार करके डाला है। नहीं, लेकिन क्या तीनों की गिरफ्तारी सिर्फ पंखा चोरी के आरोप में हुई है?
तीनों की पंखा चोरी की वजह से हुई है। जी जी जी, पंखा चोरी की वजह से गिरफ्तारी हुई है। आ, उनका कहना था कि हमारे पास कुछ साक्ष्य भी बरामद हुए हैं। मैं कहता हूँ मुझे नहीं पता क्या सच है, चोरी की है या नहीं की है, लेकिन हम ये जानते हैं कि ये इस देश में जैसे विजय माल्या जैसे जो चोर हैं या डकैत हैं जिसको कहते हैं, वो चले जाते हैं और उनके खिलाफ कुछ भी आ, मामला नहीं देखा जाता है उस हिसाब जिस हिसाब से देखना चाहिए। इतनी बड़ी चोरी होती है, एक छोटा सा जो बंदा दो सौ रुपये ढाई सौ रुपये की मजदूरी कर रहा है, वो अगर किसी वजह से कोई गलती करता है तो पहले उसको पाँच घंटे लगातार मारा जाता है। पाँच घंटे लगातार मारने के बाद सर मुड़वाया जाता है, चप्पलें पहनाई जाती हैं ऊपर, गले में मालाएँ डाली जाती हैं, फिर उसको घुमाते हैं, पूरे गांव में गली में घुमाते हैं। ये बेरहमी आज के ज़माने में भी हो रही है, लगभग बहत्तर तिहत्तर साल हो रही है हमें आज़ादी मिले हुए, संविधान लागू हुए, आज भी कानून और संविधान का कोई मतलब नहीं है। अगर हम कानून की माने तो दो लोगों को गिरफ्तारी करने के बाद चार लोगों की अभी तक गिरफ्तारी नहीं हुई है, सिर्फ इस नाम पर कि जांच हो रही है। किस लिए जांच हो रही है?
और बाकी तीनों को गिरफ्तार कर लिया, जेल डाल दिया गया।
हाँ, बाकी हमारे जो तीन लोग थे उनको गिरफ्तार कर लिया गया, वो जेल में डाला हुआ है।
आप हमारी खबरों को न्यूज क्लिक के हिंदी और अंग्रेजी वेबसाइट पर, फेसबुक पर, ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। हमारे वीडियो को यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। हमारे वेबसाइट को और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।